हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की Worksheet नंबर 24, जो कि class 8 के बच्चों के लिए। सब्जेक्ट आपका साइंस है। डेट है जिसकी 7 अक्टूबर 2021। आप अपना नेम और अपनी क्लास की जगह नेम लिखेंगे। तो हम अपना चैप्टर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म की इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ेंगे। आपको पता है micro organisms are found everywhere all around the earth, यानी अर्थ में हर जगह पाए जाते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी लाइफ में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कुछ यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होते हैं और कुछ हार्मफुल भी होते हैं। यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमें प्रोडक्ट्स, यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करते हैं, जैसे कर्ड, ब्रेड, केक। बैक्टीरिया हमारा ऑल्सो एक हेल्पफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, चीज़ बनाने में हेल्प करता है। Micro organism are use for, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो अदर पर्पज़ के लिए भी यूज़ करते हैं, जैसे हम कर्ड की प्रिपरेशन, ब्रेड या अल्कोहल बनाने में भी यूज़ करते हैं। They can also use in cleaning up of the environment, ये इन्वायरमेंट को क्लीन करने में। For example they decompose the organic waste, organic waste जैसे vegetable peels, remains of animal या फीकस वगैरह, ये अर्थ को हेल्दी रखते हैं। इसलिए बैक्टीरिया हमारा मेडिसिन प्रिपरेशन में भी यूज़ होता है। एग्रीकल्चर में ये सॉइल फर्टिलिटी को night fixing nitrogen and nitrogen fixation process से ये एग्रीकल्चर में सॉइल फर्टिलिटी बढ़ाते हैं। बेकरी में, मेडिसिन में, नाइट्रोजन फिक्सिंग में यूज़ होते हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन है, check yourself, are micro organism unicellular और मल्टी सेलुलर, यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूनिसेलुलर होते हैं या मल्टी सेलुलर, तो ये दोनों ही होते हैं। तो आप लिखेंगे micro organisms are both unicellular and multicellular, यानी यूनिसेलुलर भी होते हैं और मल्टी सेलुलर भी होते हैं। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है ईस्ट और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है blue green algae. Question number 2 है, give some example of unicellular and multicellular organism, यानी आपको यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के एग्जाम्पल बताने हैं। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को हम सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म कह सकते हैं, जैसे bacteria, chicken, egg, amoeba, paramecium, ये सारे सिंगल सेल यानी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो जाएंगे। और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हमारे trees, plant, human, dog, cat and सारे एनिमल्स, सारे ह्यूमन बींग, सारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, यानी उनमें ए, एक से यानी एक से ज़्यादा सेल होती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, describe the importance of micro organisms to you us with suitable example, यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए आ, हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, आपको इसे एग्जाम्पल के साथ बताना है। तो आप इसका आंसर करेंगे, आ, ये कर्ड यानी दही बनाने में, मेडिसिन्स बनाने में, ब्रेड वगैरह बनाने में यूज़ होते हैं और इन्वायरमेंट को क्लीन करते हैं। तो ये आपका एग्जाम्पल के साथ हमने बता दिया कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। तो आप इसे कर लेंगे। आज की आपकी Worksheet कंप्लीट होती है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video, bye bye guys.